Mithun राशि वाले दोस्तों, फेस्टिवल सीजन आने वाला है। इस समय ग्रहों का सहयोग भी मिल जाए तो समय को महत्वपूर्ण बना देगा, सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगा। इस वीडियो में बात करेंगे फेस्टिवल सीजन में गोचरवश ग्रहों के ऐसे ऐसे कौन से महत्वपूर्ण बदलाव आ रहे हैं जो इस सीजन को रोमांचकारी और खुशनुमा बना देंगे। प्रसन्नतापूर्वक यह समय व्यतीत हो जाएगा। पिछले लंबे समय से जीवन में पेश आ रही विघ्न, बाधा और विपत्तियों से छुटकारा मिलेगा। वीडियो में इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Mithun राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? Mithun राशि के अलावा Mithun लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में आपको शनि के अष्टम ढैया से बहुत बड़ी राहत मिली है। लंबे समय से शनि ने आपकी राशि के अष्टम भाव पर संचार कर दिन का चैन और रातों की नींद बुरी तरह से प्रभावित कर रखी थी। इससे अनावश्यक मानसिक अशांति जैसे भाव पैदा हो रहे थे। शनि ने राशि परिवर्तन कर आपको अष्टम ढैया से राहत प्रदान की, परंतु पिछले कुछ समय से शनि की चाल में यू टर्न आने से वक्री अवस्था के कारणवश शनि एक बार फिर से अष्टम भाव की ओर अग्रसर है। इससे कई दोस्तों को अष्टम ढैया के अशुभ प्रभाव कुछ हद तक फिर से देखने को मिल रहे होंगे। ईश्वरीय शक्ति और धर्म पर से विश्वास डगमगा रहा होगा। एक बार फिर से जीवन साथी का स्वास्थ्य प्रभावित हुआ होगा। ससुराल पक्ष के साथ मतभेद पैदा हुए होंगे। वक्री अवस्था के कारणवश शनि जब पीछे की ओर अग्रसर होता तो एक बार फिर से पिछले भाव के फल देखने को मिलते हैं। वह शुभ या अशुभ किसी भी रूप में हो सकते हैं। मेरे Mithun राशि वाले कई दोस्तों को तो अकस्मात से धन लाभ हुआ होगा, तो कई दोस्तों को आसमान से निराशा और संकट के घनघोर बादल छाए प्रतीत हो रहे होंगे। कर्मफलदाता शनि देव का ऐसा ही है, देते हैं तो छप्पड़ फाड़ के देते हैं, लेते हैं तो लफड़ मार के छीन लेते हैं। परंतु अब चिंता का कोई विषय नहीं है। दीपावली से पहले 4 नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न आ जाएगा। शनि वक्री अवस्था से मार्गी हो जाएगा। शनि की तरफ से Mithun वालों के लिए यह दीपावली का बहुत बड़ा तोहफा रहेगा। मार्गी अवस्था से शनि पीछे नहीं बल्कि आगे कर्म भाव की ओर अग्रसर होगा। इससे आपको भाग्य और कर्म दोनों का सुख एवं सहयोग प्राप्त होगा। पिछले समय से जीवन में पेश आ रही विघ्न बाधा और विपत्तियों का नाश होगा। शनि का आगे की ओर चलना अच्छा रहता है। खासकर Mithun वालों के लिए शनि की सीधी चाल काफी सकारात्मक रहेगी। इससे लक्ष्मी माँ की नाराजगी के नहीं, प्रसन्नता के पात्र बनेंगे। कुल मिलाकर दीपावली से पहले शनि का सीधा चलना वाकया ही Mithun वालों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं रहेगा। बात करें गुरुदेव की तो 4 सितंबर से लेकर 31 दिसंबर तक गुरु भी वक्री अवस्था में संचार करेगा। शुभ ग्रह का वक्री होना उत्तम है, खासकर जब वह ग्रह एकादश भाव पर संचार कर रहा हो। एकादश भाव हमारी डिजायर, गेन, सक्सेस, प्रॉफिट और इनकम से संबंधित कुंडली का महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव को आय और लाभ भाव के नाम से भी जाना जाता है। इस भाव पर गुरु का वक्री होना फेस्टिवल सीजन को बेहतरीन और लाभप्रद बना देगा। आय और लाभ की स्थिति मजबूत बनेगी। व्यापारी दोस्तों के लिए भी यह विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। व्यापारी दोस्त फेस्टिवल सीजन की बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं। व्यापारी दोस्तों का यह सीजन उत्तम निकल जाए तो पूरे वर्ष जो घाटा झेला है उसकी भरपाई हो जाती है, इसलिए चिंता का कोई विषय नहीं है। लाभ पर गुरु का वक्री अवस्था में संचार आय और लाभ में विशेष रूप से वृद्धि करेगा। आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल मिलेगा। आप किसी भी कार्य व्यापार से जुड़े हैं, गुरु की प्रसन्नता के पात्र बनेंगे। इस फेस्टिवल सीजन को गुरु यादगार बना देगा। नौकरी पेशा दोस्तों के लिए भी यह फेस्टिवल सीजन उम्मीद की एक नई किरण लेकर आएगा, क्योंकि आपकी राशि के लिए गुरु सप्तम भाव के साथ साथ कर्म भाव का स्वामी भी है। नौकरी पेशा दोस्तों के यश पद प्रतिष्ठा के प्रबल योग बन रहे हैं। कार्य व्यापार में जीवन साथी भी कंधे से कंधा मिलाकर अपना सहयोग देगा। जीवन साथी के मार्गदर्शन और सहयोग से लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। फेस्टिवल सीजन में जीवन साथी का साथ और सहयोग मिल जाए तो और क्या चाहिए। शादी योग्य उम्र के अविवाहित दोस्तों को भी फेस्टिवल सीजन में गुरु की वक्री अवस्था का लाभ मिलेगा। शादी विवाह के लिए प्रयासरत दोस्तों के प्रयास सफल होते दिखाई देंगे। बात आगे बढ़ेगी। 30 अक्टूबर से दंपत्ति भाव राहु की नीच दृष्टि से भी मुक्त हो जाएगा। दीपावली से पहले यह भी बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव है। 30 अक्टूबर को राहु केतु राशि परिवर्तन कर एक एक भाव पीछे चले जाएंगे, गुरु चंडाल योग भंग हो जाएगा। अब पंचम और सप्तम भाव राहु केतु के कुप्रभाव से मुक्त हो जाएंगे। पिछले समय से संतान क्षेत्र से पेश आ रही चिंता और परेशानियों से बहुत बड़ी राहत मिलेगी। संतान सुख में वृद्धि होगी। राहु केतु के प्रभाव से संतान के साथ पैदा दूरियां दूर हो जाएंगी। संतान के साथ संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। संतान के माध्यम से लाभ के योग बनेंगे तथा संतान सफलता और उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होगी। फेस्टिवल सीजन में प्रेमियों के प्रेम संबंध भी मधुर, मजबूत और पक्के रूप से स्थापित होंगे। राहु केतु के राशि परिवर्तन से प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। पुराने गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। प्रेम संबंधों और रोमांस के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। इसलिए फेस्टिवल सीजन में प्रेमियों को भी बहुत बड़ा तोहफा मिल रहा है। राहु के राशि परिवर्तन से व्यापार भाव पर पड़ रही राहु की नीच दृष्टि से भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। गुरु की दृष्टि के शुभ फल मिलने शुरू हो जाएंगे। व्यापार भाव के स्वामी गुरु की व्यापार भाव पर दृष्टि व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर पैदा करेगी। आय स्रोतों में वृद्धि होगी। अपने भावी कार्य के साथ साथ आय के अन्य स्रोतों पर भी विचार करेंगे। अब बात करते हैं छोटी अवधि पे एक ही राशि पर संचार करने वाले ग्रहों सूर्य, बुध, मंगल और शुक्र की चाल फेस्टिवल सीजन में क्या संकेत दे रही है, उस पर बात करेंगे। फेस्टिवल सीजन में भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र की बात ना करें तो सब कुछ फीका है। जीवन की सभी रंगीनियां शुक्र से संबंधित है। शुक्र राशि स्वामी बुध का मित्र ग्रह भी है, इसलिए शुक्र का संचार और अधिक महत्वपूर्ण बन गया है। अगस्त और सितंबर माह में शुक्र धन भाव पर संचार करेगा। शुक्र का धन भाव पर संचार धन सुख में वृद्धि करेगा। धन भाव पर शुक्र का संचार धन के आवागमन में तेजी करेगा। बैंक बैलेंस बढ़ेगा। संतान के माध्यम से भी धन लाभ के योग बनेंगे। प्रेमियों को भी शुक्र की स्थिति का लाभ मिलेगा। प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने, यात्रा करने और परस्पर समय व्यतीत करने के अवसर मिलेंगे। घर से बाहर रेस्टोरेंट वगैरह में स्वादिष्ट व्यंजन खाने का आनंद प्राप्त करेंगे। अक्टूबर माह में शुक्र लेखन और संचार भाव पर संचार करेगा। इससे सोशल मीडिया पर नेम और फेम में वृद्धि होगी। नवंबर माह में शुक्र का सुख स्थान पर संचार दीपावली को खुशनुमा बना देगा। लग्जरी गैजेट्स, महंगे फोन, महंगे वस्त्र, वाहन या अन्य सुख साधनों पर खर्चा करने का विचार बना रहे हैं तो शुक्र आपके उस विचार को हकीकत में बदलेगा। लग्जरी लाइफस्टाइल में वृद्धि होगी। घर परिवार में सुख शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। सुख और समृद्धि आएगी। चतुर्थ भाव पर नीच शुक्र के भी बेहतरीन परिणाम देखने को मिलेंगे। इस समय घर की साज सज्जा और रेनोवेशन करने पर भी खर्चा करेंगे तथा ऐसे कार्यों में रुचि बढ़ेगी। दिसंबर माह में शुक्र पंचम भाव अपने भाव पर संचार करेगा। शुक्र की यह स्थिति हर प्रकार से लाभप्रद रहेगी। दिसंबर माह में शुक्र की स्थिति Mithun वालों को मौज करा देगी। बात करें राशि स्वामी बुध की तो अक्टूबर माह में बुध सुख भाव अपने भाव पर संचार करेगा। बुध की यह स्थिति सुखों में वृद्धि करेगी। मन उत्साहित और प्रफुल्लित रहेगा तथा मन में प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। माता जी के भी सुख, स्नेह और सहयोग में वृद्धि होगी। 19 अक्टूबर से लेकर 6 नवंबर तक बुध पंचम भाव और मित्र राशि में संचार करेगा। बुध के संबंध में यह समय भी उत्तम रहेगा। मित्रों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी तथा हर वक्त मित्र सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे। व्यापारी दोस्तों को भी इसका लाभ मिलेगा। बुद्धि बल के दम पर व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। बौद्धिक योग्यता से व्यापार में पेश आ रही परेशानियों को सरलता से दूर कर लेंगे। विद्यार्थियों के लिए भी बुध की यह स्थिति बहुत लाभप्रद है। 6 नवंबर से लेकर 27 नवंबर तक बुध छठे भाव पर संचार करेगा तथा व्यय भाव पर दृष्टि डालेगा। इस समय फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी। खर्चों में वृद्धि हो सकती है। दिसंबर माह में बुध व्यापार भाव पर संचार करेगा। व्यापारी दोस्तों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। व्यापार में चार चांद लगाएगा। बात करें सूर्य और मंगल की तो नवंबर और दिसंबर माह में दोनों शत्रु स्थान पर मोर्चा संभालेंगे, जो शत्रुओं को आपके पास भी नहीं फटकने देंगे। गुप्त शत्रु हो या प्रत्यक्ष, सबको उखाड़ फेंकने का कार्य करेंगे। आपके रोब और रुतबे में वृद्धि होगी। कुल मिलाकर फेस्टिवल सीजन में ग्रहों की स्थिति समय को आनंदमय और रोमांचकारी बना देगी। खासकर गुरु का लाभ पर संचार विभिन्न प्रकार के लाभ प्रदान करेगा, हर प्रकार से लाभप्रद रहेगा। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में गुरुदेव की जय जयकार अवश्य करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।